नमस्कार, मैं Dr. Sushil Dubey. इस समय जहाँ देखो वहाँ पर RTPCR, RTPCR, RTPCR इस तरह के शब्द हमेशा सुनाई देते हैं। तो ये RTPCR है क्या? RTPCR का मतलब होता है reverse transcriptase polymerase chain reaction. इस टेस्ट के सहारे से हम वायरसेस को डिटेक्ट कर पाते हैं कि ये कोरोना वायरस इसके शरीर में, मरीज के शरीर में प्रवेश किया है या नहीं किया है। जैसे हमारे शरीर में डीएनए होता है, वैसे ही वायरसेस के शरीर में आरएनए होता है। इस आरएनए को डिटेक्ट करने के लिए ये RTPCR का टेस्ट किया जाता है और ये कोविड का सबसे गोल्ड स्टैंडर्ड है, जिससे कि हम पता कर पाते हैं कि किसी को कोरोना वायरस का इन्फेक्शन लगा है या नहीं लगा है। तो RTPCR का मतलब होता है reverse transcriptase polymerase chain reaction. अब सवाल ये आता है कि ये RTPCR test हमें कब कराना चाहिए। कई बार ऐसा होता है कि RTPCR के फॉल्स नेगेटिव रिजल्ट्स आते हैं। ये फॉल्स नेगेटिव रिजल्ट्स आने का कारण क्या है, क्यों ऐसी गलत जानकारी ये RTPCR दे देता है अगर इसको गोल्ड स्टैंडर्ड और डायग्नोस्टिक मेथड माना जाता है? तो ऐसा इसलिए हो पाता है क्योंकि जब ये वायरस, ये क्या करता है ये RTPCR, ये वायरसेस के लेवल को ये जांचता है, उनके जो आरएनए हैं उनको वो डिटेक्ट करता है। शुरुआत के जो तीन दिन होते हैं, शुरुआत के तीन दिन में अगर वायरसेस का जो संक्रमण है उनकी क्वांटिटी अगर कम है, वायरसेस का जो लोड है अगर वो कम है आपकी स्वैब में, तो वो नहीं डिटेक्ट हो पाता है। तो शुरुआत के तीन दिन में लगभग पैंसठ परसेंट केसेस में वो नेगेटिव बताता है। इसलिए अच्छा यही होगा कि हम जब भी RTPCR test करवाएं कम से कम चार दिन के बाद ही करवाएं। तो चौथे दिन के बाद अगर आप करवाते हैं तो आपको ज़्यादा सटीक इन्फॉर्मेशन मिलने के चांसेस हैं, ज़्यादा सटीक रिपोर्ट आने के चांसेस हैं। अदरवाइज़ क्या होगा, अगर आप पहले से ही टेस्ट करवा लेंगे तो भले आप में संक्रमण होगा लेकिन आपको पता नहीं लगेगा कि आप संक्रमित हैं और आप, आप अपने आप को ख़तरे में डाल सकते हैं अगर आप जल्दबाजी में कोई इस तरह का टेस्ट करवाते हैं। तो जब भी आपको RTPCR test करवाना हो या कोई भी टेस्ट करवाना हो तो आप अपने जो डॉक्टर होंगे उनसे आप सलाह ज़रूर कीजिए। उनके सलाह से, उनके मशवरा, उनसे मशवरा करने के बाद ही आप किसी भी तरह का टेस्ट करवाइए। हर टेस्ट का अपना एक समय होता है कि कब उसको करवाया जाता है। कई बार ऐसा भी देखा गया है कि किसी को अगर कोविड पॉजिटिव आया है और उन्होंने अपना पूरा समय उनका वो अब ठीक हो चुके हैं और उनको अब कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन उसके बावजूद जब वो RTPCR test करवाते हैं तो फिर वो नेगेटिव के बजाय पॉजिटिव आता है। तो ऐसा भी इसलिए होता है क्योंकि जैसे कि हमने पहले ही बता दिया है कि ये आरएनए को डिटेक्ट करता है कि वायरसेस का आरएनए हमारे हमारे स्वैब में, हमारे शरीर में मौजूद है या नहीं। बस इसी को ये RTPCR डिटेक्ट करता है। तो कई बार क्या होता है कि वायरसेस का लोड ज़्यादा होने के कारण जब जब मरीज़ एकदम से ठीक हो चुका होता है, उसके बावजूद वो वायरसेस मर चुके होते हैं, लेकिन उन वायरसेस के जो डेड पार्टिकल्स होते हैं, वो उनका आरएनए ज़रूर वहाँ मौजूद होता है। भले वायरसेस ना मौजूद हो, लेकिन वो आरएनए मौजूद होता है वहाँ पर, इसलिए RTPCR फॉल्स पॉजिटिव आता है जब पेशेंट ठीक हो जाता है उसके बाद में भी। तो अगर आप ठीक हो चुके हैं, अगर आपको कोई symptoms नहीं है, तो बिल्कुल घबराने की ज़रूरत नहीं है, लेकिन हाँ, तब पर भी आपको मास्क, सैनिटाइजेशन और सोशल डिस्टेंसिंग का तब भी आपको पालन करना होगा।